अस्सलाम वालेकुम। हम कलर्स ऑफ पाकिस्तान की कॉम्प्रिहेंशन कर रहे हैं। आज हम उसमें करेंगे फिल इन द ब्लैंक्स और उसमें हमने चूज द correctoption, जो सही आंसर है उसको चूज करना है। हमारा पहला क्वेश्चन है Shina and Burusho culture exist in dash. इसके लिए हमारे पास ऑप्शंस हैं सिंध, गिलगित बल्तिस्तान, Punjab एंड कश्मीर। तो हमने बुक में पढ़ा था Shinas and Balti culture exist in Gilgit Baltistan. Shina और ब्रूशो कल्चर्स जो हैं वो गिलगित और बल्तिस्तान में होते हैं। तो इसका फिल इन द ब्लैंक्स का सही जो होगा Shina and Burusho culture exist in Gilgit Baltistan. Next question है Ajrak is part of dash culture. Ajrak जो है वो एक खास चादर होती है, देखते हैं वो कौन से कल्चर में का हिस्सा है। सिंधी, पंजाबी, कश्मीरी एंड बलोची। हमने बुक में क्या पढ़ा था? The Sindhi cap and Ajrak are part of great Sufi mystics and martyrs, यानी Ajrak is part of Sindhi culture. Ajrak जो है वो एक चादर होती है जो सिंधी कल्चर में खास तौर पे ली जाती है। आदमी और दोनों, दोनों आदमी और औरतें दोनों इस अजरक को पहनते हैं। अगला क्वेश्चन है poetry and story telling are very popular among the poetry शायरी को कहते हैं, स्टोरी टेलिंग कहानी सुनाना को। तो कौन से पॉपुलर हैं कौन से कल्चर में? पंजाबी, पख्तून, बलोची एंड सिंधी। तो अब हमने बुक में क्या पढ़ा था देखते हैं। Poetry and story telling are very popular among the Baloch, तो इसमें आएगा among the Balochi. Next question है the spring festival is celebrated in Punjab in the mid of dash. Spring festival जो जश्न बहारा है वो Punjab में कौन से महीने में मनाया जाता है? इसकी ऑप्शंस हैं फरवरी, अप्रैल, जून और अगस्त। तो स्प्रिंग, जैसे कि स्प्रिंग मौसम बहार को कहते हैं, तो हम देखते हैं कि सीजनल फेस्टिवल नेम जश्न बहारा और the spring festival is celebrated in Punjab in the mid of February. इसमें आएगा in the mid of February. है the dash festival is celebrated every year in Shandur. कौन सा फेस्टिवल? ऑप्शन है हमारे पास स्प्रिंग फेस्टिवल, पोलो फेस्टिवल, जश्न लारकाना और जश्न बहारा। तो हमने बुक में क्या पढ़ा था देखते हैं।
The Polo festival is celebrated every year in Shandur. तो यहाँ पे आएगा पोलो फेस्टिवल। प्यारे बच्चों, पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। जब पाकिस्तान बना था तो हमने ये नारा लगाया था। तो अगर अभी भी हम हम पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता मुल्क बनाना चाहते हैं तो हमें अपने इस नारे को अपने दोबारा ज़िंदा होगा, ज़िंदा करना होगा। वो कैसे कर सकते हैं? जब हम कुरान मजीद को तर्जुमे से पढ़ें, क्योंकि हम कुरान को समझे बगैर अपनी हैसियत भी समझ नहीं सकते। ये अल्लाह की किताब है, इसको रोज़ तर्जुमे के साथ पढ़ें। ये मेरे और आपके लिए है। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम सबको इस पर हम सोच समझ कर, तलावत का मतलब ही है सोच समझ कर पढ़ना, तो हमें खाली सवाब की नीयत से नहीं बल्कि इसको सोच समझ कर पढ़ना चाहिए और अपनी ज़िंदगी में नाफिज करना चाहिए। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।